Hello and welcome everyone to the online learning platform Selection Mentor. हम लोगों की जो क्वेश्चन सीरीज चल रही है, जो कि आपके जितने एग्जाम हैं, ठीक है, चाहे वो आपका पीएसआई हो, पाल हो, ठीक है, या CHSL हो, ठीक है, जितने भी आपके वनडे एग्जाम भी में साइंस एंड टेक्नोलॉजी से संबंधित आपके हम लोग उनके बारे में डिस्कशन कर, और ये इस सीरीज का अगला पार्ट है। तो इस पार्ट में हम लोग कई साइंटिफिक क्वेश्चंस का डिस्कशन करेंगे और उन वो वही आंसर क्यों है उसके बारे में भी जानकारी। इसके लिए आप सभी लोग जो हमारा selection mentor के नाम से उसको ज्वाइन कर सकते हैं। आप सभी लोगों को जो भी क्वेश्चंस के रिगार्डिंग हैं, फैकल्टीज हैं, उनसे भी कॉन्टेक्ट। साथ ही साथ आप लोग फेसबुक और इंस्टा पे भी वो करिए। आज का हमारा की तरफ तो which of the following disease is also called jaw disease, यानी किस रोग को लॉक जा यानी कि बंद जबड़ा बीमारी, ठीक है। ऑप्शन है आपके ट्यूबरकुलोसिस जिसको शॉर्ट में हम अस्थमा यानी कि दमा, टेटनस यानी कि धनुष टंकार को हिंदी में, और कॉलरा यानी कि हैजा। तो लॉक जॉ डिसीज जो है इसमें आखिर होता क्या है, मांसपेशियों में ऐंठन हो जाती है जिसकी वजह से उनका मूवमेंट बंद हो जाता है, क्योंकि पेशियों में यानी कि जो हमारी मांसपेशियां है तो में जो मूवमेंट होता है यानी कि जो उसमें मूवमेंट होता है तो उनमें गति, वो किसके कारण, पेशियों में दो तरीके के तंतु पाए जाते हैं, एक तो होता है और दूसरा होता है, ठीक है, एक्टिन और मायोसिन फिलामेंट में कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन की वजह से यानी कि संकुचन और आकुंचन के ही कारण हम लोगों की पेशियों में गति होती है, ठीक है। इस आधार पर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पर इनका मूवमेंट बंद हो जाता है इस बीमारी जिसकी वजह से पेशियों में ऐंठन जाती है। और इसी को अगर हम लोग देखें तो बीमारी मनुष्य की आवाज भी नहीं निकलती है, जबड़ा भी बंद हो जाता है। और क-, क-, होता क्या है कि ये न्यू बॉर्न इन्फेंट यानी जात बच्चे में भी हो जाता है, जैसे बच्चा रोता भी नहीं है के बाद, ठीक है। तो उसी बीमारी को लॉक जॉ डिसीज कहते हैं। तो इनमें से वो कौन सी है, तो पेशियों में ऐंठन जो ये आपका टिटनेस के कारण होता है, इसको कि लॉक जॉ डिसीज।
हम लोग जानते हैं। तो tetanus is also known as lock jaw disease, यानी कि धनुष टंकार को ही लॉक जॉ डिसीज कहा जाता है, ठीक है। और ये किसके कारण होता है? तो टेटनस एक जीवाणु जनित रोग है, यानी कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, ठीक है। और किस बैक्टीरिया के कारण होता है? क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनी। आप लोगों ने सुना होगा कि अगर किसी को जंग लगा हुआ लोहा लग जाता है, यानी कि सेप्टिक की प्रॉब्लम जो हो जाती है वो आपका कहलाता है। तो यहाँ जो टेटनस है वो बेसिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है, यानी कि जीवाणु जनित रोग। तो यहाँ पर अगर देखें तो ये लॉक जॉ डिसीज इसी को कहा जाता है, तो ऑप्शन सी। आइए मूव करते हैं अगले प्रश्न। Funk discovered which of the, यानी कि निम्नलिखित में से किस चीज की खोज फंक ने, ऑप्शन से विटामिन, प्रोटीन, एंजाइम या हार्मोन। तो यहाँ पर हम लोग अगर देखें तो कैसमीर फंक ने, ठीक है, फंक जिनके की यहाँ पर बात हो रही है, कैसमीर फंक, इनका पूरा नाम है कैसमीर फंक। तो कैसमीर फंक क्या किया था कि 1911, 1911 ईस्वी चावल की ऊपरी परत से एक केमिकल सब्सटेंस निकाला था जिसका नाम क्या था? थाइमीन। और थाइमीन के नाम से आप में से कई लोगों को ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा कि थाइमीन का नाम है या किस चीज में आता है। थाइमीन को आज के समय हम लोग नाम किस नाम से जानते हैं? विटामिन बी वन के नाम से जानते हैं। और 1912 यानी कि 1912 में क्या किया था? विटामिन का नामकरण किया था। तो विटामिन की डिस्कवरी और विटामिन के नामकरण के लिए जो साइंटिस्ट का नाम क्या है? कैसमीर फंक। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन, यानी कि ऑप्शन ए इस, ठीक है। आइए मूव करते हैं आज के अगले प्रश्न की तरफ। In eye donation which part of the eye donated, यानी कि नेत्रदान आंखों के कौन सा भाग को दान दिया जाता है। यानी कि जब भी कभी भी आंखों का दान होता है, आप लोग देखते हैं कि बहुत से लोग आ, अपनी डेथ के बाद क्या कर देते हैं कि डेथ से पहले ही ये लोग डोनेट कर देते हैं अपने बॉडी पार्ट्स को, ठीक है। तो उन बॉडी पार्ट्स में अगर देखा जाए तो कौन सा आंख के डोनेशन, यानी कि आंखों का अगर नेत्र दान किया जाता है तो कौन सा भाग दान में दिया जाता है। ऑप्शन है आपके रेटिना, लेंस, कॉर्निया या होल आई, यानी कि रेटिना आंखों का लेंस, कॉर्निया या पूरी आंख दान दी जाती है। तो कभी भी अगर ये क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है आई ट्रांसप्लांटेशन आंखों के प्रत्यारोपण में किसका प्रत्यारोपण किया जाता है, या क्वेश्चन अगर आपसे ये पूछा जाए कि आंखों के दान में, नेत्र दान में किस भाग को दान दिया जाता है, तो हमेशा आई ट्रांसप्लांटेशन या नेत्र दान में कॉर्निया के ही भाग को डोनेट किया।
ऑप्शन सी इज करेक्ट. ठीक है, और कॉर्निया को क्यों दिया जाता है? क्योंकि एक होता है इम्यून रिस्पॉन्स। इम्यून रिस्पॉन्स का मतलब क्या है कि हम लोगों की बॉडी किसी भी फॉरेन पार्टिकल को एज अ एंटीजन कंसीडर करती है, यानी कि हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र है वो किसी भी बाहर को एज अ एंटीजन की तरह उसको कंसीडर करेगी और इसके अगेंस्ट क्या डेवलप हो जाएगा, एंटीबॉडीज डेवलप हो जाएंगी। तो सारे भागों को अगर हम प्रत्यारोपित करते हैं तो उससे कई बार इम्यून रिस्पॉन्स में प्रॉब्लम होती है और वो जो ट्रांसप्लांटेड पार्ट है या जिस भाग को हमने लगाया है उसको शरीर एक्सेप्ट नहीं, धीरे धीरे उसमें पस का फॉर्मेशन और साथ ही साथ उसको एक्सेप्ट नहीं करती है, जिसकी वजह से प्रॉब्लम होती है, सड़न पैदा होती है, पस का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, इसलिए यहाँ पर अगर देखा जाए तो जिसमें कि एंटीजन नहीं पाया जाता या एंटीजन की तरह बिहेव नहीं करता आंख का वो भाग, वो होता है कॉर्निया, और इसका कभी भी इम्यून रिस्पॉन्स नहीं, इसीलिए आंखों के प्रत्यारोपण में कॉर्निया को ही ट्रांसप्लांट किया जाता है या नेत्र दिया जाता है। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा सी। अगला प्रश्न है हमारा, the only snake who form nest. Reptiles की अगर हम लोग बात करें, यानी कि सरीसृप जीवों में अगर देखें तो सरीसृप जीवों में कई सारे जीव ऐसे हैं जो कि घोंसले का निर्माण, ठीक है, जैसे कि कछुए भी घोंसले का निर्माण करते हैं, मगरमच्छ भी घोंसले का निर्माण करते हैं, लेकिन सांपों में अगर देखा जाए तो सांपों की कैटेगरी में क्या होता है कि सारे सांप घोंसले का निर्माण नहीं करते हैं अपने अंडे देने का। तो पत्तियों को कलेक्ट करके नेस्ट बनाना, यानी कि घोंसला बनाना और उसमें एग लेइंग करना और फिर उसका प्रोटेक्शन भी करना, यानी कि उसको सुरक्षा भी प्रदान करना और साथ ही साथ टेम्परेचर को भी मेंटेन करना, ये काम कौन करता है? ऑप्शंस हैं आपके करैत, किंग कोबरा, पाइथन या ब्लैक माम्बा। तो यहाँ पर पत्तियों को इकट्ठा करके जो घोंसला बनाता है, एकमात्र जो स्नेक सर्प है वो कौन सा है? दैट इज किंग कोबरा. और आप लोगों ने ये कहावत सुनी कि जो नागिन होती है वो अपने बच्चों को खा जाती। तो ऐसा क्यों? क्योंकि जब वो लीफ को कलेक्ट करके उसने घोंसला बनाया और उसके सराउंडिंग में, यानी कि उसके चारों तरफ वो हमेशा अंडे को हैच करने के लिए क्या करती है, वो अपने शरीर को फैलाए रखती है और उस समय पर वो कुछ भी नहीं खाती है जब तक उसमें से बच्चे नहीं निकलते। लेकिन जैसे ही बच्चे अंडे से बाहर आते हैं तो भूख के कारण वो क्या करती है, वो उनमें से कई बच्चों को खा भी जाती है, ठीक है, निगल जाती है, डाइजेस्ट कर लेती है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो वो अकेला जो सांप है जो घोंसला बनाता है वो है किंग को, ठीक है। राइट आंसर आपका क्या होगा, बी होगा।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, apple is important for cardiac patient because it is a good source of, यानी कोई भी अगर हृदय रोगी है तो हृदय रोगी के लिए सेब सबसे महत्वपूर्ण होता है। क्यों? क्योंकि सेब किस चीज का अच्छा स्रोत होता है? ऑप्शन है sodium and potassium, phosphorus and sodium, potassium and phosphorus या पोटेशियम। तो सेब में अगर हम लोग देखें तो सेब में प्रचुर मात्रा में क्या उपस्थित होता है? तो सेब की अगर बात की जाए तो सेब में जो प्रचुर मात्रा होती है वो किस तत्व की होती है? तो पोटेशियम की। और पोटेशियम जो है ये हार्ट की हेल्थ के लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, इसलिए राइट आंसर आपका डी यानी कि पोटेशियम। तो सेब में पोटेशियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है, इसीलिए ये सबसे अच्छा सोर्स माना जाता है। किसके लिए? जो भी कार्डियक पेशेंट है, यानी कि जिन लोगों को भी हृदय से संबंधित बीमारी है। नेक्स्ट है, pellagra disease is caused by the deficiency of which vitamin? Pellagra रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? तो पेलेग्रा जो है इसको अगर देखें तो ये एक चर्म रोग है, यानी कि स्किन डिसीज है। और त्वचा से संबंधित बीमारियां विटामिन्स में अगर देखा जाए तो दो, आ, ये आपका या तो विटामिन ई की कमी के कारण होता है या विटामिन बी समूह में से किसी एक की कमी के कारण होता है, ठीक है। तो यहाँ पर बी समूह में देखिए या तो रक्त संबंधित बीमारी होगी या तो त्वचा से संबंधित बीमारी होगी, यही दो मुख्य रूप से बीमारियां होती हैं बी समूह की कमी के कारण। तो यहाँ पर जो आपका पेलेग्रा डिसीज है ये विटामिन बी थ्री की कमी के कारण होता है और विटामिन बी थ्री का जो रासायनिक नाम है वो क्या है बेटा? नियासिन, ठीक है, क्या है? नियासिन, या इसको नियासिनामाइड भी कहा जाता है, नियासिनामाइड, ठीक है, नियासिन या नियासिनामाइड के नाम से भी जाना जाता है। तो ये है विटामिन बी थ्री, और विटामिन बी थ्री की कमी से कौन सा रोग होता है? तो आंसर आपका पेलेग्रा, पेलेग्रा डिसीज, ठीक है। आइए मूव करते हैं आज के हमारे अगले प्रश्न की तरफ। Who invented rabies vaccine? Rabies का टीके की खोज किसने की थी? अब सबसे पहली चीज अगर हम लोग देखें कि रैबीज है क्या, रैबीज का दूसरा नाम जो है वो है हाइड्रोफोबिया, ठीक है, हाइड्रोफोबिया। हाइड्रोफोबिया यानी कि पानी से डर लगना, ठीक है। हाइड्रोफोबिया का मतलब क्या है? पानी से डर लगना, ठीक है। अब ऐसे सर्दियों के समय में आप में से कई लोगों को पानी से डर लगता है, नहाते नहीं है, वो कंडीशन अलग है। यहाँ पर हाइड्रोफोबिया की बात हो रही है, यानी कि रैबीज की बात हो रही है, पानी से बहुत ही घृणा होती है या पानी बिल्कुल पसंद नहीं होता, पानी को छूने में भी खतरा लगता है या पीने में भी खतरा लगता है, तो वो कहते हैं हम लोग किसको? रैबीज डिसीज को। और ये किसके कारण होता है? ये आपका डॉग यानी कि कुत्ते या मंकी यानी कि बंदर के काटने के कारण होता है, ठीक है। तो ये जो रैबीज वैक्सीन है, रैबीज जो है ये खास तौर पर अगर देखा जाए तो एक वायरल इन्फेक्शन है यानी कि विषाणु जनित रोग है, और इसके टीके की खोज किसने की थी? ऑप्शन है आपके Louis Pasteur, Ronald Ross, Alexander Fleming या रॉबर्ट कोच। तो यहाँ पर अगर हम लोग इन सभी की बात करें तो रॉबर्ट कोच ने टीबी के वैक्सीन यानी कि ट्यूबरकुलोसिस के टीके की खोज की थी, ठीक है। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग की अगर बात की जाए तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अगेंस्ट एंटीबायोटिक की खोज की थी, ठीक है, एंटीबायोटिक की खोज की थी। रोनाल्ड रॉस ने क्या किया था? रोनाल्ड रॉस ने देखा जाए यानी कि अगर इनके वर्क की अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो रोनाल्ड रॉस ने क्या किया था? रोनाल्ड रॉस ने अगर इनके आ, कार्य की बात की जाए रोनाल्ड रॉस की, तो इन्होंने रैबीज वैक्सीन पर काम नहीं किया था, ठीक है। इन्होंने एंथ्रैक्स के लिए वैक्सीन का डेवलपमेंट किया था और यहाँ पर नाम आता है किनका? लुई पास्चर का। तो लुई पास्चर ने खास तौर पर किसकी खोज की थी? तो रैबीज वैक्सीन यानी कि रैबीज के टीके की खोज की। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the ten percent one directional energy flow theory was given by. अब जो ऊर्जा का 10% एक दिशात्मक प्रवाह सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था? तो 10% एनर्जी फ्लो होता किसमें है? तो 10% एनर्जी फ्लो होता है बेटा हमारे इकोसिस्टम में, इकोसिस्टम में। और इकोसिस्टम को हम लोग कहते हैं हिंदी में पारिस्थितिकी या पारिस्थितिक तंत्र, ठीक है। क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी या पारिस्थितिकी या पारिस्थितिक तंत्र इसको कहा जाता है। तो पारिस्थितिकी में जो एनर्जी का फ्लो होता है, क्योंकि देखिए सन जो है ये हमारे मेन एनर्जी सोर्स का काम करता है और सन से जो लाइट आती है वो किनको मिलती है? वो हमारे प्लांट्स को मिलती है यानी कि पेड़ पौधों को मिलती है। और ये करते हैं फोटोसिंथेसिस। और इसके बाद यहाँ से प्राइमरी कंज्यूमर यानी कि प्राथमिक उपभोक्ता, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर द्वितीयक उपभोक्ता, फिर टर्सरी कंज्यूमर यानी कि तृतीयक उपभोक्ता। जैसे कि अगर हम बात करें कि यहाँ पर आपका जैसे मान लीजिए कि टिड्डा है, टिड्डे को किसने खाया? मेढक ने खाया। और मेढक को किसने खाया? सांप ने खाया। तो ये एक यूनिडायरेक्शनल यानी कि एक दिशात्मक फ्लो होता है और इसमें प्लांट से इनको कितनी एनर्जी मिलेगी? सिर्फ टेन परसेंट मिलेगी एनर्जी। और फिर जब मेढक टिड्डे को खाएगा तो उसको कितना मिलेगा? इसका टेन परसेंट मिलेगा।
ठीक है, इसका टेन परसेंट मिलेगा। सांप खाएगा तो इसका टेन परसेंट। क्वाटरनरी में अगर देखा जाए तो चील ने या गिद्ध ने अगर खाया इसको, ईगल ने खाया, तो वो आपका अगर देखें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि उसको इसका टेन परसेंट मिलेगा। तो ये जो टेन परसेंट एनर्जी फ्लो है ये किसने दिया था? ऑप्शंस हैं आपके लिंडमैन, एजी टांसले, एरिस्टोटल या लैमार्क। तो यहाँ पर हम लोग अगर देखें तो एजी टांसले ने क्या किया था कि पारिस्थितिकी शब्द दिया था, यानी कि इकोसिस्टम वर्ल्ड किसने दिया था, तो एजी टांसले होगा आंसर। लेकिन यहाँ पर जो टेन परसेंट एनर्जी फ्लो है ये लिंडमैन ने दिया था, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए। अगला प्रश्न है हमारा, which animal have nucleated eye, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा जीव है जिसमें लाल रक्त कणिकाएं केंद्रक युक्त होती हैं? तो यहाँ पर ऑप्शंस है आपके फोसा, मकैक, सी हॉर्स या लामा। हम लोग अगर अपनी बात करें यानी कि मनुष्यों में जो हमारी लाल रक्त कणिकाएं होती हैं यानी कि आरबीसी, इनमें केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस अब्सेंट रहता है, यानी कि नहीं पाया जाता, इसीलिए इनको incomplete cells of the body यानी कि शरीर की अपूर्ण कोशिका के नाम से को जाना जाता है। ठीक है, तो वो कौन से ऐसे जीव हैं जिनमें लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक पाया जाता है? तो खास तौर पर दो जीव है, एक तो है आपका कैमल और दूसरा है लामा, यानी कि ऊंट और लामा। आप लोगों ने देखा होगा कि ऊन के लिए यानी कि बालों को हार्वेस्टिंग करने के लिए आपका क्या किया जाता है, लामाज पाए जाते हैं। ये खास तौर पर आपके पहाड़ी क्षेत्रों में या जगहों पर पाए जाते हैं। ठीक है, क्लियर। इसके अलावा अगर फोसा की बात करें तो ये बिल्ली से थोड़ा बड़ा यानी कि और लेकिन लोमड़ी से थोड़ा सा छोटा एक जीव है फोसा, जो कि आपका आ, देखा जाए तो ये भी शिकारी जीव है। मकैक एक बंदर की प्रजाति है। सी हॉर्स को हम लोग कहते हैं हिप्पोकैम्पस, ठीक है, ये समुद्री घोड़ा। तो इन सभी में जो आरबीसी होती हैं वो कैसी होती हैं, नॉन न्यूक्लिएटेड ही होती है, लेकिन किसमें केंद्रक युक्त पाई जाती हैं, तो इसके ऑप्शंस के हिसाब से जो राइट आंसर होगा वो लामा। याद रखिएगा कि लामा और कैमल में जो लाल रक्त कणिकाएं होती हैं वो केंद्रक युक्त होती है, मतलब इनमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। आइए मूव करते हैं आज के हमारे अगले प्रश्न की तरफ, और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है to examine the death of death by the poison which organ is important. ठीक है, यानी कि यदि किसी व्यक्ति की जहर से मृत्यु हो जाती है तो उसकी जांच के लिए कौन सा अंग महत्वपूर्ण होता है? ऑप्शंस हैं लिवर यानी कि यकृत, इंटेस्टाइन आंत, माउथ मुख या स्टमक यानी कि पेट। तो यहां पर देखें तो हमारे शरीर में जो सर्वाधिक केमिकल्स से संबंधित जो भी रिएक्शंस होती हैं।
उनको न्यूट्रलाइज करने के लिए यानी कि उनके उदासीनीकरण के लिए हमारे शरीर का एक ऐसा व्यस्ततम अंग है जो हमारे शरीर में 500 से ज्यादा फंक्शंस को परफॉर्म करवाता है। और 500 से ज्यादा फंक्शंस को जो परफॉर्म करवाता है वो हमारा कौन सा अंग है? वो है हमारा यकृत यानी कि लिवर। और कभी भी अगर किसी व्यक्ति को पॉइजन दे करके यानी कि जहर दे करके अगर उसकी मृत्यु होती है तो उसके शरीर का कौन सा अंग जांच के लिए रखा, तो जांच के लिए जो अंग रखा जाता है that is liver यानी कि यकृत होता है। तो राइट आंसर होगा लिवर होगा। और यहीं पर हमारा नाइट्रोजन साइकिल भी होती है, यूरिया का फॉर्मेशन भी होता है। और आप लोग ये भी देखते हैं बहुत से लोग जो मादक पदार्थों का सेवन करते हैं, अल्कोहल का कंजम्पशन करते हैं, तो कुछ देर के बाद जो कहते हैं कि उनकी दारू उतर गई, ठीक है, वो किसके कारण होता है? तो वो इसी लिवर के ही कारण होता है यानी कि यकृत के कारण। तो राइट आंसर आपका क्या होगा यहाँ पर? लिवर होगा यानी कि यकृत। अगला प्रश्न है हमारा, the food storing in plants in which form, यानी कि पौधों में भोजन का जो भंडारण होता है वो किस रूप में होता है? ऑप्शंस हैं आपके स्टार्च यानी कि मंड, ग्लाइकोजन, प्रोटीन या सेलुलोज। तो पेड़ पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के ही कारण यानी कि फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस की ही वजह से प्लांट में फूड का फॉर्मेशन होता है यानी कि भोजन होता है। और भोजन का जो भंडारण है वो प्लांट में किस रूप में होता है? तो वहां पर आपका जो राइट आंसर होगा स्टार्च यानी कि मंड के रूप में, ठीक है, मंड के रूप में स्टार्च के फॉर्म में प्लांट में फूड का स्टोरेज होता है। और ग्लाइकोजन के फॉर्म में किसमें होता है? तो हम लोगों में या एनिमल्स में। तो एनिमल की अगर हम बात करी जाए यानी कि जंतुओं की बात करी जाए तो जंतुओं में भोजन का जो भंडारण है वो किस रूप में होता है? तो वो ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है, जबकि प्लांट में किस रूप में होता है? तो स्टार्च यानी कि मंड के रूप में होता है। आइए मूव करते हैं हमारे आज के अगले प्रश्न। अगला क्वेश्चन है हमारा, malaria is caused by which factor, यानी कि जो मलेरिया बीमारी है वो किस कारक के कारण होती है। मतलब क्या है यहाँ क्वेश्चन का कि कौन सा मलेरिया कॉज करने के लिए यानी कि मलेरिया बीमारी कराने के लिए जो जिम्मेदार कारक है, कारक यानी कि पैरासाइट की बात हो रही है कि किसके द्वारा या किस पैरासाइट के द्वारा मलेरिया डिसीज कॉज होती है। ऑप्शन है यहाँ पर एंटमीबा, प्लाज्मोडियम।
पैरामीशियम या ट्रिपैनोसोमा। तो यहाँ पर हम लोग अगर ऑप्शंस को देखें तो यहाँ पर जो आपका ट्रिपैनोसोमा गैम्बियंसी है, इसके कारण कॉज होता है अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस, ये प्रोटोजोन्स इन्फेक्शन में ही, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें मलेरिया भी हमारा क्या है, प्रोटोजोन्स इन्फेक्शन है। पैरामीशियम की बात करें तो ये एक प्रोटोजोन है, स्लिपर शेप एनिमल यानी कि चप्पल की आकृति का जीव, तो पैरामीशियम होता है। प्लाज्मोडियम की अगर हम लोग बात करें तो प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम के द्वारा कॉज होता है क्या, मलेरिया, और इसका वाहक क्या है, मच्छर है। और वहीं एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के कारण कॉज होता है हम लोगों को डिसेंट्री यानी कि पेचिस, और जबकि एंटअमीबा जिंजीवैलिस के द्वारा हम लोगों को जो डिसीज कॉज होती है वो कौन सी डिसीज होती है, वो डिसीज होती है एंटअमीबा जिंजीवैलिस से पायरिया। तो यहाँ पर मलेरिया के लिए जो पैरासाइट है वो आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, प्लाज्मोडियम, यानी कि B is correct option. Next question है हमारा, हु डिस्कवर्ड इंसुलिन, यानी कि इंसुलिन की खोज किसने की थी। ऑप्शन है आपके बैटिंग एंड बेस्ट, प्रेस्टले, शीले या वॉटसन एंड क्रिक। तो यहाँ पर देखिए वॉटसन और क्रिक ने क्या किया था, डीएनए का डबल हेलिकल मॉडल दिया था, यानी कि डीएनए का द्विचक्रीय मॉडल दिया था, ठीक है। तो वो किसने किया था, तो वॉटसन और क्रिक ने, ठीक है। जोसेफ प्रिस्टले की अगर बात की जाए तो इन्होंने हाइड्रोजन की खोज की थी और ऑक्सीजन की खोज शीले ने की। यहाँ पर जो इंसुलिन की बात आती है तो इंसुलिन की अगर हम लोग बात करें तो सिंपल सी एक चीज जाननी है कि इंसुलिन अगर शरीर में होगा तो जो ग्लूकोज है वो सेल्स के अंदर जाएगा, एनर्जी का प्रोडक्शन होगा। आप सभी लोगों का फेवरेट गेम जो है क्रिकेट होगा, तो क्रिकेट के हिसाब से अगर देखिए तो अगर इंसुलिन सेल्स के अंदर पहुंच रहा है यानी कि ग्लूकोज अंदर पहुंच रहा है, तो अगर कोई व्यक्ति बैटिंग कर रहा है तो उसका क्या होगा, उसका परफॉर्मेंस अच्छा होगा, तो बेस्ट बैटिंग वो करेगा। तो इसलिए इंसुलिन के खोज की कभी भी बात आए तो याद रखिएगा कि, कि क्रिकेट की बेस्ट बैटिंग यानी बैटिंग एंड बेस्ट ने किसकी डिस्कवरी की थी, इंसुलिन की खोज की थी। और इंसुलिन के कारण क्या होता है, डायबिटीज की प्रॉब्लम है, यानी कि मधुमेह रोग होता है, ठीक है, इंसुलिन की कमी या अधिकता के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, full form of MRI is, यानी कि एमआरआई का फुल फॉर्म क्या होता है, mesodermal restore imaging, second option midnight rest imaging, third है मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग, या फोर्थ है मोल्ड रेस्ट इमेजिंग। तो देखिए एमआरआई की अगर हम लोग बात करें तो ये एक मशीन होती है जो कि बॉडी पार्ट्स की इमेजिंग के लिए यूज करी जाती है। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें, इसकी अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पर क्या है कि इसका फुल फॉर्म क्या है, इमेजिंग से ही संबंधित है, लेकिन इसमें यूज होती है मैग्नेटिक वेव्स यानी कि चुंबकीय तरंगे। तो मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग इसका राइट आंसर होगा, यानी कि C is the correct answer. Next question है, which electromagnetic waves are used in CT scan? CT scan में कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगों का उपयोग किया जाता है? X rays, radio wave, infrared rays या बीटा रेज? तो यहाँ पर हम लोग अगर देखें तो सीटी स्कैन, सीटी स्कैन का जो फुल फॉर्म होता है वो क्या होता है, ये भी क्वेश्चन बनता है, that is computed tomography scan. ठीक है, इसको क्या कहा जाता है? कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन इसको कहते हैं। ठीक है, और कंप्यूटेड टोमोग्राफी स्कैन में हम लोग हमेशा किन तरंगों का इस्तेमाल करते हैं? तो राइट आंसर होगा आपका एक्स किरणों का जाता है, यानी कि एक्स रेज का ही इस्तेमाल। रेडियो वेव्स का यूज हम लोग रेडियो प्रसारण में करते हैं, इंफ्रारेड अवरक्त तरंगों का इस्तेमाल नाइट विजन कैमरा और साथ ही साथ रिमोट में किया जाता है, और बीटा रेज की अगर हम लोग बात करें तो इनका इस्तेमाल कुछ एग्जामिनेशन यानी कि इनकी पेनिट्रेशन पावर ज़्यादा नहीं होती है, तो रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की जांच के लिए लोग इसका करते हैं। तो यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन ए, यानी कि एक्सरे। इसी तरीके के और वीडियोस के लिए चैनल को लाइक और शेयर जरूर करिए, साथ ही साथ सब्सक्राइब भी करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि नेक्स्ट वीडियोस के अपडेट्स आपको प्रॉपरली मिलते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को समझ में आया होगा।